हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप एक और नई हेल्थी और टेस्टी रेस्पी के साथ आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है आज हम आपके साथ उत्पम की रेस्पी से यहर करेंगे जिसे हमने बची हुई ब्रड और बहुत सारी सब्जियों से बना कर तयार किया है य हुथ हेल्थी रेस्पी है ये चलिए तो बनाना शुरू करते हैं ये हमने बची हुई ब्रड ली है सबसे पहले ब्रड को हम तोड़ लेते हैं सारी ब्रड के हमने छोटे छोटे टुकड़े कर लिये हैं अब हम एक बावल में एक कप सूजी लेंगे और आदा कप दही एक बड़े जार में हमने ब्रड को डाल लिया है अब इसी में हम सूजी और दही को डाल देंगे और साथ में आदा कप पानी हमने डाल दिया है और हमने दिखिए इसको पीछ दिया है आदा कप पानी इसमें हमने और यूज किया था कुछ बैटर हमारा इस तरह का तयार हो गया है एक बावल में हम इसे पलट लेते हैं यहाँ पर हमने प्याज, टमाटर, गाजर, सिम्ला मिर्च, कॉन, बीन्स और हरी मिर्च सभी को थोड़ा-थोड़ा हमने ले लिया है और सबको बारीग चौप किया है उत्पम के बैटर में हम सारी सब्जियों को डाल देंगे और साथ में कटा हुआ हरा धनिया भी हम डाल देते हैं गाजर को यहाँ पर हमने ग्रेट किया है एक चम्मच, आदा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आदी चम्मच हल्दी और इसे चटपटा सा फ्लेवर देने के लिए एक चम्मच हमने चाट पसाला डाला है साथ में आदा चम्मच नमक, नमक का आप स्वात के अनुशार डालिएगा सभी को अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं और लीजिए उत्पम का बैटर बनकर पूरा तयार चौथाई चम्मच इसमें हमने खाने का सोडा डाल दिया है इससे उत्पम हमारा बहुत ही फ्लपी और सौप्ट बनेगा इधर तवा गरम होने के लिए हमने रख दिया था थोड़ा सा तेल लगा कर तवे को हम ग्रीज कर लेते हैं यहां उत्पम हम नौन इश्टिक तवे पर बना रहे हैं उत्पम आप छोटा बड़ा जैसा चाहे बैसे बना सकते हैं यहां हमने दो चम्मच उत्पम का बैटर डाल दिया है और चम्मच से ही उसे हलका सा फैला दिया है उपर से लिट लगा देंगे और जब यह उपर से थोड़ा सस्थ देखे सूखने लगेगा तव इसमें कुछ कटी हुई सबजिया हम उपर से और डाल देंगे इस से उत्पम देखने में बहुत सुन्दा लगेगा कटा हुआ हरा धनिया भी हम डाल देते हैं इस पर थोड़ा सा ओयल लगाएंगे थोड़ा ओयल उपर भी हम डाल देते हैं जब यह उपर से अच्छे से सूख जाए तब आप इसे पलट कर दूसरी साइड से सैक लीजिए और दबाते हुए इसे दूसरी साइट से भी हम सैक लेते हैं और ये दिखिए उत्पम बनकर हमारा तैयार हो गया इसे हम निकाल लेते हैं बाकी के सारे उत्पम भी हम बिलकुर इसी तरह से बना कर तैयार कर लेंगे तो कैसी लगी आपको ये रेश्पी कमेंट करके हमें जरूर बताईएगा और यदि आपको हमारी रेश्पी सच्छी लगे तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना भूने एक और नई रेश्पी के साथ जल्दी हम आपसे फिर मिनेंगे थेंक्यू